नमस्कार। इस दुनिया में इंसान पैदा होते ही कर्म करना शुरू कर देता है। बच्चा पैदा होता है, रोता है, माँ का दूध पीता है, वो भी एक कर्म है। फिर धीरे धीरे बड़ा होता है, पढ़ाई करता है या करती है, ऐसे जीवन चलता रहता है। लेकिन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है ना, हमारा दिमाग ना विचलित हो जाता है। एक छोटे बच्चे का, जो छोटा बच्चा होता है, उसका ध्यान सिर्फ होता है कि भूख लगी है, माँ का दूध पीना है, और वो माँ का दूध पीकर शांति से सो जाता है, फिर उठता है, फिर दूध पीता है, खेलता है, सो जाता है। लेकिन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारा दिमाग जो है ना, दस नई नई चीजों की तरफ जाने लगता है। इसी को भटकाव बोलते हैं। अगर व्यक्ति अपने लक्ष्य को साध ले तो वो जीवन में बचपन से ही सफल होना शुरू हो जाएगा। तो आप भी अपने लक्ष्यों को पहले चुनिए कि आप क्या कर सकते हैं, आप क्या करने के लिए इस धरती पर आए हैं, आपकी सामर्थ्य क्या है। तो अपनी ताकत, अपनी बुद्धिमत्ता, अपने हुनर को पहचानिए और उसी के पीछे लग जाइए। दस जगहों पे भटकने से कुछ नहीं मिलेगा। कुछ लोग जो असफल होते हैं वो जीवन में एक नहीं, एक से ज़्यादा काम करते हैं। कभी ये, कभी वो, कभी वो, कभी ये। उन्हें आता कुछ नहीं है, लेकिन काम उन्होंने दस किए होते हैं और जीवन में एक सामान्य जिंदगी बिता रहे होते हैं। तो जितनी जल्दी आप अपने लक्ष्य को पकड़ लेंगे जीवन में, उतनी जल्दी आपको सफलता मिल जाएगी और जीवन में भटकाव, अलगाव, परेशानियों का अंत हो जाएगा। तो अपनी जो आपकी हुनर है, आपकी जो कला है, उस पर फोकस करिए। दुनिया क्या करती है उसको मत देखिए, आप क्या कर सकते हैं इस पर ध्यान दीजिए। मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर sachin सिक्का और मैं बात कर रहा हूं तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए दिसंबर के माह में ये कुछ शुभ संकेत बन रहे हैं। इन तीन शुभ संकेतों में छुपा हुआ है शायद आपकी सफलता का राज। यहाँ पर ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बरस रही है, ईश्वर की अनुकंपा आपके ऊपर बरस रही है, ईश्वर का प्यार आपके ऊपर बरस रहा है। तो आइए इस ईश्वर रूपी सुखों की वर्षा का आनंद लेते हैं और आप शुभारंभ करते हैं तुला राशि वालों के लिए शुभ फलों की वर्षा कौन-कौन से ग्रह कर रहे हैं और क्या देने वाले हैं वो। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी।
सबसे पहले आप ये देखिए, ये ग्रहों की व्यवस्था है। इस ग्रहों की व्यवस्था में ग्रह अलग अलग स्थान पर बैठे हैं, वक्त वक्त पर ये अपना स्थान परिवर्तन करेंगे। आपको पहला शुभ संकेत प्राप्त होगा मंगल की कृपा से। मंगल द्वितीय भाव में होंगे, सत्ताईस दिसंबर को तृतीय भाव में चले जाएंगे। आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा, पैसों की बचत होगी। वाणी को विनम्र मीठा रखें, स्वभाव को विनम्र रखें। दुनिया की हर जीत, हर सफलता आपका इंतजार कर रही है। संतान सुख मिलेगा, रोमांटिक जीवन में प्यार रहेगा, यानी पति पत्नी के बीच में जो रिश्ता है बहुत अच्छा रहेगा, प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, बच्चों की पढ़ाई लिखाई बढ़िया रहेगी, विदेश से लाभ की स्थिति बनेगी। आप किसी भी परिस्थिति से डरेंगे नहीं, आपके सामने कोई भी चुनौती क्यों ना आ जाए आप उससे निकल जाएंगे। हर समस्या से लड़ने की आपके अंदर ताकत होगी। आपको मंगल इतना धनवान बनाएंगे कि आप दूसरों की बिगड़ी हुई स्थिति को भी सुधार सकते हैं। आपका परिवार खुश रहेगा। आप इतना करेंगे लोगों के लिए कि लोग आपसे खुश रहेंगे, आपके कर्मचारी आपसे खुश रहेंगे, आपके सीनियर आपसे खुश रहेंगे। कार्य क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में आप कुछ नया कर सकते हैं, कोई नई खोज कर सकते हैं। आपके अंदर साहस और आत्मविश्वास की कोई कमी नहीं होगी। आप रुकने वाले नहीं हैं। आपका मंगल अब आपको रुकने नहीं देगा, धनवान बनाकर छोड़ेगा। संसार की खुशियां आप खरीद लेंगे। आपके पास इतना दिमाग भी होगा, इतनी ताकत भी होगी और इतना पैसा भी होगा और परिवार का और अपनों का सपोर्ट भी होगा। आप बहुत खुश रहने वाले हैं, कतई कोई चिंता नहीं होगी। दूसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा शुक्रदेव की कृपा से। लग्न में बैठकर मालव्य योग बनाएंगे। आपके जीवन में भगवान सब कुछ दे देंगे, माँ लक्ष्मी की कृपा हो जाएगी। शुक्र आपको अच्छी बढ़िया चीजों से जोड़ देंगे। इस दुनिया में जो भी सुख है वो सब आपको मिल जाएगा। आप ऐसा कह सकते हैं कि सुख आपकी तरफ खींचा चला आएगा, चुंबक की तरीके से सफलता और सुख आपकी तरफ खींचा चला आएगा। शादी हो गई है तो अच्छी बात है, और शादी नहीं हुई है तो आप किसी इंटरकास्ट मैरिज या किसी अन्य जाति या धर्म में भी शादी कर सकते हैं। विवाह के योग बन रहे हैं। बिगड़े रिश्ते में, जो बिगड़े रिश्ते हैं वैवाहिक जीवन के या प्रेम संबंध के या दोस्ती यारी में या पार्टनरशिप के, वहां पर फिर से प्रेम की गंगा बहेगी। मॉडलिंग की दुनिया में आपको सफलता मिल सकती है। सोशल मीडिया में आपको भयंकर सफलता मिल सकती है। आप अपनी उम्र के लोगों के बीच में फेमस हो जाएंगे। दुनिया में सफलता आपका इंतजार कर रही है। आप के दिल में ना बहुत प्यार का एक एहसास होगा, किसी के प्रति आपकी चाहत बढ़ सकती है। आप अपने चरित्र को बढ़िया रखिए, वाहन ठीक प्रकार से चलाइए, धन का सही तरीके से प्रयोग करिए, सही कपड़े पहनिए, अच्छे हैंडसम बन के रहिए, महिलाएं खूबसूरत बन के रहें, आप मालामाल हो जाएंगे, क्योंकि शुक्र जो है वो खूबसूरती का ग्रह है।
हंसी खुशी में जीवन बीतेगा, व्यापारिक पार्टनरशिप शानदार होगी, पति पत्नी के बीच तनाव खत्म होगा, रिश्ते मजबूत होंगे, सांसारिक जीवन के सभी सुख मिलेंगे, वैवाहिक जीवन के सुख मिलेंगे। हर विषय पर आप गहराई से सोचेंगे, विचारेंगे। और कुछ लोग कुछ गूढ़ ज्ञान यानी डीप नॉलेज की स्टडी कर रहे हैं तो वहां पर भी सफलता शीघ्र मिलेगी। एक अच्छा वक्त जहां पर सब कुछ अच्छा होगा, क्योंकि गुरु की दृष्टि शुक्र पर है और गुरु की दृष्टि जब शुक्र पर पड़ती है तो समझ लीजिए सुखों की वर्षा होती है, क्योंकि गुरु धर्म के कारक ग्रह हैं और शुक्र जो हैं वो विलासिता के कारक ग्रह हैं। शुक्र यानी कि सुख सुविधाएं, तो गुरु की अमृत तुल्य दृष्टि से शुक्र की जो शुभ प्रभाव हैं वो बढ़ जाएंगे और आपके जीवन में प्यार, इश्क, मोहब्बत सब हो जाएगा। जो काम आप लड़ाई से पूरा करते थे अब वो काम प्यार से पूरा करेंगे। अब थप्पड़ नहीं, प्यार के मीठे शब्द बोलकर आप दुनिया को अपना दीवाना बना लेंगे। अब हमें मजबूत बॉडी की जरूरत नहीं है, मीठे दो शब्दों की जरूरत है। उससे बड़े से बड़े गुंडे को भी आप अपना बना लेंगे। अब डरना नहीं है, बस मीठे शब्द बोलने हैं, क्योंकि खूबसूरती आपके साथ है, गुरु का आशीर्वाद आपके साथ है, शुक्र का आशीर्वाद, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके साथ है। अब टेढ़ी उंगली नहीं करनी पड़ेगी, सीधी उंगली से ही आपके काम बनते चले जाएंगे। राहु देव तीसरा शुभ संकेत आपको देंगे। छठे भाव में बैठेंगे तो आपकी जिंदगी की शानदार शुरुआत होने वाली है। गम, कष्ट, परेशानियों का नष्ट होने वाला है। विरोधी शत्रु परास्त होने वाले हैं। कोर्ट कचहरी से लाभ मिलने वाला है, यानी इन सब मामलों में विजय प्राप्त होने वाली। राहु हर परेशानी से लड़ने में आपकी मदद करेंगे। आप किसी से डरेंगे नहीं, हर चीज, हर परेशानी का सामना करेंगे। आपके सीनियर हो या जूनियर हो, वो आपकी मदद करेंगे। घर हो या बाहर हो, राहु आपको सभी से सपोर्ट दिला देंगे। बुद्धिमानी से आप विजयी हो जाएंगे, हर परेशानी से मुक्त हो जाएंगे। आपका घर कारोबार बनेगा, दुश्मन भागेगा, दुश्मन टिकेगा नहीं। बदमाश दोस्तों से थोड़ा सा सतर्क रहे, आस्तीन के सांपों से थोड़ा सतर्क रहे। राहु आपके जीवन में जो भी परेशानी आने वाली है, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, बीमारी के रूप में हो, कर्जों के रूप में हो, कष्टों के रूप में हो, दुर्घटना के रूप में हो, उससे आपको बचाने वाले हैं। तो है ना अच्छी बात। गुरु का सप्तम भाव में होना आपके लिए अच्छा है। केंद्र का गुरु हमेशा शुभ परिणाम देता है। आपके सवा लाख दोषों को भी हरने की क्षमता रखता है केंद्र का गुरु। तो मैं यही कहूंगा, गुरुदेव की कृपा से आपके वैवाहिक जीवन, आपकी तरक्की, आपके पूरे जीवन में जहां पर भी कुछ अशुभ हो रहा था वहां पर शुभ होना शुरू हो जाएगा और गुरु आपको तरक्की की राह पर ले जाएंगे।
आप मंदिर जाइए, मंदिर में जाके मत्था टेकिए, धर्म स्थान पर मत्था टेकिए, गुरु का आशीर्वाद लीजिए, आगे बढ़िए, कतई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। देवगुरु बृहस्पति आपको शुभ परिणाम देंगे और आपके जीवन के जो तनाव हैं, जो टेंशन है, उनको काफी हद तक कम नहीं खत्म कर देंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं, ये सभी ग्रह मजबूत अवस्था में बैठे हुए हैं, तो फिर आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, अपनी कुंडली की जांच कराएं और अपने सितारों को मजबूत बनाएं। यकीन मानिए, कमजोर सितारों के साथ आप इस दुनिया को नहीं जीत पाएंगे। आपको अपनी कुंडली को मजबूत करना ही होगा। दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं और हनुमान चालीसा पढ़ते रहें प्रतिदिन। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। जय श्री राम।